हाई गाईस वेल्कम बैक टो माई चैनल संगीता ब्यूटी वर्ड कैसे हैं आप सब तो आज में आप लोगों को कर ली और फ्रीजी हेर्स पे कटिंग करके दिखाऊंगी और इनके हेर पे मैं करने वाले हैं स्टेप्स कटिंग आप देख सकते हैं इनका फेस काफी ब्रॉड ह बट इनके जो हेर हैं सामने के काफी ज्यादा लाइट हैं तो मैं दोनों तरब से निकाल रही हुए हैर उसके बाद भी आप देख सकते हैं काफी लाइट है इनका और छोटे बड़े बहुत ज्यादा हैं अनीवन हैं एक जैसे हैर नहीं है तो अगर आपके हैर इस तरीके स किस तरह के के क्टिंग करें तो तो आप इस कटिंग को जरूर देखें श्टार्टिंग से लेकि लाश्ट तक जरूर देखें आपको इनकालुक पता चल जाएगा आपित दे सकते प्रॉबलम हैं uneven कहीं छोटा कहीं बड़ा तो वो जो है steps में convert हो जाता है ना तो आपकी जो problem है वो hide हो जाती है यह देखे second section निकालूँगे और इस तरीके से सामने की तरफ लाके ही cut करना है इनके hair की problem है कि उपर में काफी घना सा feel होता नीचे की तरफ बहुत ही ज्यादा light है और बहुत puffiness है इनके hair पे तो मैं ज्यादा short नहीं करूँगी क्योंकि already इनके hair ज्यादा लंबे नहीं है तो बस मुझे steps देना है और इनकी जो problem है उसको मुझे steps के through उसको hide करना है तो यह देखे मैं इसको नीचे लाके cut करूँगी लगभग मैं 2 inch की दूरी पे कर रही हूँ तो आप भी इतना ही कर सकते या फिर और ज्यादा लंबा रख सकते हैं आप इस तरीके से और अब मैं निकालूंगी third section just ear के पीछे से तो यह देखे इस तरीके से निकालना है जश्ट कान के पीछे से मैं यह third वाला section निकाल रही हूँ इस तरीके से और जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर ले ऐसी बहुत अच्छी ची वीडियो आपको मिलते रहेंगी जो कि आप अच्छी ची कटिंग को काफी इजी वे में सीख पाएंगे और इसको भी में जो है दो या डाई इंच की दूरी पे लाकिया सा बिल्कुल बराबर कट कर दूँगी इस तरीके से कट करना है यह देखेए और मेरे प्ले लिश्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं उसमें काफी अच्छी ची वीडियो पड़ी हुई हैं जैसे की मेकप की हैरिस्टाइल की हैर कट की बहुत सारी वीडियो जो आपके काम सकती हैं आप उनको देखे जरूर और अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें तो यह जो है मेरा शामने का हो चुका है और अभी हलका समय थोड़ा लुक चेंज करने के लिए सामने के यह को थोड़ा और शॉर्ट करूंगी और इसको मैं वी शेप में काटूंगी इस लेयर को इस तरीके से वी शेप में कट करना है आपको ऐसा और नीचे की तरफ इस तरीके से कट कर देना है मैंने दो तरीके आपको बताया है एक पहले भी मैंने बताया है और एक यह वाला तो आप दोनों तरीके से कट सकते हैं तो यह सामने का भी हो चुका है और अब मैं बैक साइड में जाके कट करूंगी तो सबसे पहले जो इनक स्क्वेर पार्टिंग करूंगी ऐसा आप देखेगा इनके हेर में कितनी ज्यादा यह प्रॉब्लम है छोटे बड़े हेर्स काफी ज्यादा हैं और इसको मैं अच्छे से बराबर कर लूँगी और इसको बिल्कुल स्टरेट उपर ले जाते वह 90 डिगरी में इसको कट कर दूँगी यह दिखिये बिल्कुल स्टरेट ले जाऊंगी उपर की तरप स्टरेट कॉम करसे वह ले जाना है मैं नाइटी डिग्री पे मैं कट करूंगी और जो मैं फ्रंट पे लेयर काटी थी मैं उसी को देखते हुए मैं ये वाला भी कट करूंगी ये देखिए गाइड लाइन दिख रही है अब इसी को देखते हुए मैं इसको मैं कट कर दूँगी मैं काफी कोशिस करती हूँ बताने की कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए उसके बाद में मैं इनी से थोड़े से हैर निकाल लोंगी और बाकी का किलिप कर दूँगी जैसे कि आप मेरी हर कटिंग में देखते होंगे ये देखे को और ठेक करने के बाद इसको मैं ऐसा क्लिव कर दूंगे ऑफ अर्फ के बाद जो पीछे के cable हैं उसको मैं दो भागोमे डिवाइट कर ली हुं और इस तरीके से स्ट्रेट करते वे ले जाना लंका हलका उपर उठाते वे जाऊंगी और कट करते वे जाऊंगी मैं यह देखे इनका इतना ज्यादा फ्रीजी है और इतना ज्यादा चोटे और बड़े की प्रॉब्लम है कि वह हेर फिंगर जो छुट जाते हैं नीचे के हेर काफी शॉट यह देखे तो अभी मैं इसमें इतने सारे स्टेप्स दोंगी ताकि इनकी यह जो प्रॉब्लम है वह हा करवा सकते हैं या फिर अगर आप पालर करते हैं और आपके पास इस तरीके से क्लाइंट साते हैं ऐसे हेर वाले आप इस टाइप से कटिंग कर सकते हैं अब शेम इधर कभी मैं वैसे ही करने वाली हूं गाइडलाइन देखते वे कट करते वे चले जाना है इस तरीके से कट करूंगी मैं जैसे कि आप देखी सकते हैं कि यह हैर कितना ज्यादा छूट रहे मेरे फिंगर से जैसे ही उपर ले जाती हूं तो जिनके जो रूट से आधे आधे हैर आये हैं वो काफी ज़्यादा शौट है वो अपने आपी नीचे छूटने लगता है तो अभी इस तरीके से जो मैं कटिंग की हूँ अभी वो पूरी तरीके से इस पे वो भी एक स्टेप्स में ही करनवार्ट हो जाएगा तो बिल्कुल भी पता ही नहीं चलेगा कि इनके हैर में ऐसी तरीके की कोई प्रॉब्लम थी भी तो अब मैं इस पे जो है करूँगी अभी स्ट्रेट मांग निकालूँगी सामने से पीछे तक और दो भागों में डिवाइट करके फ्रंट तरफ लेके जाऊँगी और लेयर कट करूँगी इस तरीके से तो ये देखे मैं सामने की तरफ ले आई हूँ और अब मैं इस पे लेयर कट करूँगी कि इस तरीके से अच्छे से कोबिंग करते वे लाना है और जितना रफ है या जितना भी एक्ष्रा दीख रहा है उसी को मैं कट करूँगी यहां पे इस तरीके से कट करना है कि ये देखे और अब ही देखिएगा प्लाश्ट में बहुत ही सुन्दर लुक आएगा और इधर का भी शेम वैसे ही करूँगी मैं कोमिंग अच्छे से करना है और अंदर से बिल्कुल रूट से आप कोम करेंगे ताकि कहीं भी एक भी हेयर आपका चिपका हुआ नहीं रहना है चाहिए कि वह बाद में फिर एक्ट्रा सा दीखेगा इसलिए आपको कोमिंग करने में कोई लापरवाही नहीं करनी है को मिंग बहुत ही अच्छे से करें तो यह देखे इधर कभी मैं अच्छे से लेयर कर दी हूँ मैं और अब पीछे ले जाके मैं इस पर करूँगी यू यूट्रीव करने वाली हूँ अब बिल्कुल हलका हलका सही कटिंग करना है नीचे से अभी क्योंकि कटिंग अप्रॉपर हो चुकि है अब हलक किसी जो फिनिशिंग बस नीचे से देना है और ऐसा फिंगर्स में पकड़ते वे मैं करूंगी जितना एक्षा दीख रहा है उ आई हूप कि आपको सारी चीजे समध में आ गई होंगी कि किस तरीके से करना है तो फ्रंट से पहले आपको तीन सेक्षन डिवाइड करके तीन लेयर फ्रंट से काटे हैं सामने तरफ ले जाके फिर स्क्वेर पाटिंग करनी है उपर में उसको 90 डिगरी पे कट करना है फिर आपको लाश्ट भी जो पीछे का हिस्सा है उसको दो भाग में डिवाइड करके उसको दीरे दीरे उपर की तरफ ले जाते हुए आपको इस टेप्स कट देना है पीछे से फिर आपको सीधे लेयर कट करना है और यू शेप करना है काफी इजी है और ये कटिंग बहुत बिलाइड कर दोओं इस टाइसे करना है आओ आँ अबिस्ता न बढसा है और अच्छा लगे तो लाइक और कॉमेंट्स करना बिल्कुल भी दाप भूलेंू शेयर सब्सक्विट कर सकते हैं कि अरना फेस्हrah सिर्फ तरИक्छी कर सकते हैं तो अब मैं आपको सब्सक्काइब के डिखाऊंगे के से हमीब को मैं तर आप मेरी वाकी वी डिएयो में आप देख चुके हैं मैं पात मिरे वाकी हैं हमारू कि मेसे लिए और या अनन高 भी आप कर सकते हैं तो यह देखिए यह रहा इनका फाइनल लूप बताएगा जरूर कमेंट्स के तुरू की कैसा लगा आप सबको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलें तो यह देखिए और क्लिप करने के बाद में काफी और अच्छा लग रहा है यह इनका फाइनल लूप तो तब तक के लिए बाबाई थैंक यू